नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। साल 2024 में स्कूलों की छुट्टियों का Calendar जारी। सोनपुर मेला में सजा फूलों का बाजार, अब स्कूलों में हटाए जाएंगे अतिथि शिक्षक। बिहार में यहां खुला तितली पार्क। आईपीएल में खेलना चाहता है पाकिस्तान का यह स्टार तेज गेंदबाज। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। साल 2024 में स्कूलों की छुट्टियों का Calendar जारी। शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के प्रारंभिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों, मकतबों के लिए वर्ष 2024 के लिए अवकाश तालिका जारी कर दी गई है, जिसके तहत स्कूलों में 60 दिन के अवकाश घोषित किए गए हैं। वहीं जारी किए गए अधिसूचना में यह भी साफ कर दिया गया है कि चूंकि नियोजित शिक्षकों को राज्य कर्मी घोषित करने की कार्रवाई प्रक्रियाधीन है, इसलिए यह अवकाश तालिका उन पर भी लागू होगी। बता दें कि अधिसूचना के मुताबिक 30 दिन की गर्मी की छुट्टी होगी। इसके अलावा 3 दिन छठ की छुट्टी, 3 दिन दुर्गा पूजा की छुट्टी, तीन तीन दिन ईद उल जोहा, बकरीद और ईद की छुट्टी, 2 दिन होली की छुट्टी और 2 दिन मुहर्रम को लेकर छुट्टी दी जाएगी। वहीं हरितालिका तीज, जितिया, भैया दूज, रक्षाबंधन, मकर संक्रांति की छुट्टी को रद्द कर दिया गया है और साथ ही कई छुट्टी में कटौती भी की गई है। सोनपुर मेला में सजा फूलों का बाजार। विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेला की शुरुआत हो चुकी है। बता दें कि इस मेला में घूमने के लिए काफी दूर दूर से लोग यहां पहुंचते हैं। मालूम हो कि यह मेला 26 दिसंबर तक चलने वाली है। ऐसे में मिली जानकारी के अनुसार इस बार इस मेले में गांव का नक्शा भी उपलब्ध है और साथ ही यहां फूलों का बाजार भी सजा हुआ है। इसकी अपनी खासियत है। बता दें कि हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेले के चिड़िया बाजार रोड रेल अंडरपास के समीप आने पर यहाँ कई प्रकार के फूल, जिनमें गेंदा, गुलाब के अनेक प्रकार, जूही, हरी संगार, कामनी समेत सीजनल फूलों की आकर्षक बागवानी का नजारा देख सकते हैं। मालूम हो कि यहाँ बेहतरीन फूल उपलब्ध है। सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट जारी, ऐसे करिए आवेदन। अगर आप भी उनमें हैं जिनके द्वारा सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय Jamui में वर्ग छठी में नामांकन लेने के लिए आयोजित प्रारंभिक प्रवेश परीक्षा में शामिल हुए थे, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जिसमें राज्य भर से 1200 विद्यार्थियों को सफलता मिली है, जिनमें 600 छात्र और 600 छात्राएं शामिल हैं। ऐसे में जो भी अभ्यर्थी अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं वह बोर्ड की website H T T P slash slash secondary dot Bihar board online dot com पर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। मालूम हो कि सिमुलतल्ला आवासीय प्रारंभिक परीक्षा 12 अक्टूबर 2023 को आयोजित की गई थी, जिसमें ग्यारह हजार छियानवे परीक्षार्थियों के द्वारा भाग लिया गया था। वहीं अब इसका मुख्य परीक्षा 20 दिसंबर 2023 को आयोजित किया जाएगा और इसका प्रवेश पत्र 4 दिसंबर को जारी किया जाएगा। सुबह सुबह Central Jail में हुई छापेमारी। आज यानी कि मंगलवार की सुबह करीब 6 बजे बिहार के गया के Central Jail में सदर एसडीओ, सिटी डीएसपी पारसनाथ साहू समेत कई थानों की पुलिस के द्वारा एडीएम शशि शेखर और सिटी एसपी हिमांशु के नेतृत्व में सघन छापेमारी की गई, जो कि करीब डेढ़ घंटे तक चली। वहीं इस छापेमारी से कैदियों के बीच हड़कंप मच गया। हालांकि छापेमारी के दौरान जेल के वार्डों से किसी भी तरह की आपत्तिजनक सामग्री नहीं मिली। बता दें कि यह छापेमारी तब की गई जब कैदी सुबह की दिनचर्या में लगे हुए थे। बता दें कि इस बात की जानकारी जेल अधीक्षक विजय कुमार अरोड़ा के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि यह एक रूटीन कार्रवाई थी जो कि एक निश्चित समय पर होती रहती है। मालूम हो कि इससे पहले भी गया Central Jail में अचानक छापेमारी की जा चुकी है। बिहार में यहाँ खुला तितली पार्क। वन विभाग के द्वारा तितली को संरक्षित करने के लिए भागलपुर के सैंडस कंपाउंड मैदान में तितली पार्क का निर्माण कराया गया है, जिसमें अलग अलग राज्य की तितली नजर आती है। बता दें कि इस तितली पार्क में कई तरह के फूल व पौधे भी लगाए गए हैं। ऐसे में अगर आप यहाँ आते हैं तो तितलियों को देख आपका मन और दिल दोनों प्रसन्न हो जाएगा। इस बारे में तितली संरक्षक अनमोल कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यह कदम तितली को संरक्षित करने के लिए उठाया गया है। लोग तितली के महत्व को नहीं समझ पाते, लेकिन तितली भी पर्यावरण के लिए काफी लाभदायक है। फूल के पौधों को सही रखने के लिए तितली काफी मदद करती है। वहीं इसके अलावा तितली सब्जी की खेती के लिए भी काफी लाभदायक होती है। 6 दिसंबर से पहले आईपीएस आदित्य कुमार ने नहीं किया सरेंडर तो ईओयू करेगी गिरफ्तार। बिहार के गया के पूर्व एसपी आदित्य कुमार को फर्जी जज से पैरवी करने के आरोपों में पिछले सात माह से बिहार पुलिस ढूंढने में असफल रह रही है। वहीं अब उन पर कानूनी शिकंजा कसने वाला है। दरअसल न्यायालय के आदेश के बाद आदित्य कुमार या तो कोर्ट में 6 दिसंबर से पहले सरेंडर करेंगे या उन्हें आर्थिक अपराध इकाई यानी कि ईओयू के द्वारा गिरफ्तार किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आईपीएस आदित्य कुमार पर पटना उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस के नाम पर शराब कांड को खत्म करने के मामले में बिहार डीजीपी से पैरवी करने के आरोप में 15 अक्टूबर 2022 को ईओयू के द्वारा उनके खिलाफ केस दर्ज किया गया था। वहीं इसके अलावा विशेष निगरानी इकाई के द्वारा एक करोड़ सैंतीस लाख रुपए आय से अधिक संपत्ति के मामले में 5 दिसंबर 2022 को केस दर्ज किया गया था। आदित्य कुमार पर आरोप था कि पोस्टिंग का अनुचित लाभ प्राप्त करने या उनके खिलाफ शुरू की गई अनुशासनात्मक कार्रवाई को खत्म करने की साजिश की गई थी। पटना में जब्त हुई शराब को लेकर थानेदार सस्पेंड, दरोगा अरेस्ट। बीते रविवार की देर रात बिहार की राजधानी पटना के दीघा थाने में देर रात जब्त की गई शराब पुलिसकर्मियों के बैरक तक पहुंच गई, जिसकी सूचना एसएसपी राजीव मिश्रा को किसी के द्वारा दी गई, जिसके बाद एसएसपी के द्वारा एसपी सिटी को दीघा थाने के हर एक बैरकों को तलाशी लेने को कहा गया, जिसको लेकर सोमवार की रात सिटी एसपी सेंट्रल के द्वारा सभी बैरकों की तलाशी ली तो वहां से जब्त की गई शराब बरामद हुई, जिसके बाद एसएसपी के द्वारा दीघा के थानेदार रामप्रीत पासवान को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया। वहीं दरोगा फूल कुमार चौधरी को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं इस संबंध में एसएसपी राजीव मिश्रा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि शराब के इस मामले को बेहद गंभीरता से लिया गया है। इसमें शामिल पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है। अब स्कूलों में हटाए जाएंगे अतिथि शिक्षक। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा पत्र जारी कर सूबे के प्राथमिक से लेकर उच्च माध्यमिक स्कूलों में जहां नवनियुक्त शिक्षकों के द्वारा योगदान दिया गया है, वहां से अतिथि शिक्षकों को हटाने का आदेश जारी किया गया है और साथ ही एजेंसी के माध्यम से लिए टेक्निकल फैकल्टी को भी हटाया जा रहा है। बता दें कि कई स्कूलों से अतिथि शिक्षकों को हटाया भी जा चुका है। मालूम हो कि स्कूलों में शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए वर्ष दो हज़ार अठारह में राज्य भर में पाँच 440 अतिथि शिक्षकों को रखा गया था। ऐसे में जब नवनियुक्त शिक्षकों का योगदान हो गया है तो नियमावली के अनुसार संबंधित विषय के अतिथि शिक्षक को अब हटाया जाएगा। छह महीने में महानगर की तरह दिखेगा बिहार का ये शहर। अगले छह महीने में बिहार शरीफ महानगर की तरह दिखने वाला है। दरअसल स्मार्ट सिटी योजना के तहत बिहार शरीफ में 650 करोड़ रुपए की योजनाओं पर काम चल रहा है, जबकि इसके लिए प्रस्तावित बजट 940 करोड़ रुपए है। लेकिन बिहार और केंद्र सरकार की ओर से अब तक केवल तीन सौ बानवे करोड़ की राशि ही मिल पाई है। बता दें कि अब तक शहर में आईसीसी भवन, नालंदा हेल्थ क्लब, सरकारी भवनों में सोलर एनर्जी, बारह विद्यालयों का जीर्णोद्धार, टाउन हॉल का जीर्णोद्धार, बड़ी पहाड़ी पर rain water harvesting, Gandhi park का जीर्णोद्धार, सुभाष पार्क का जीर्णोद्धार, श्रम कल्याण मैदान का विकाय, रामचंद्रपुर बस पड़ाव में पीसीसी पेवर ब्लॉक अस्पताल मोड़ से सोहसराय तक पड़ती जमीनों की बाउंड्री का कार्य पूरा हो चुका है। तो वहीं नाला रोड सीवरेज नेटवर्क भराव पर बन रहा फ्लाईओवर, 25 सड़कों का जीर्णोद्धार व कालीकरण, दो हाई स्कूल तथा 12 मिडिल स्कूलों का जीर्णोद्धार और बाजार समिति जीर्णोद्धार के सेकेंड फेज का काम जारी है, जो कि वर्ष 2024 के जून महीने तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। महंगे हवाई यात्रा को लेकर नीतीश के मंत्री ने पीएम मोदी पर कसा तंज। बिहार के जल संसाधन मंत्री संजय झा के द्वारा महंगे हवाई यात्रा को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर टिप्पणी करते हुए उन पर तंज कसा गया है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा है कि ऐसे तो दरभंगा से चप्पल वाला क्या सूट बूट वाला भी उड़ान नहीं भर पाएगा। एक साथी को कल ही दरभंगा से दिल्ली पहुंचना जरूरी है, लेकिन कल की फ्लाइट का किराया सत्ताईस हजार से चौंतीस हजार रुपए के बीच है। उड़ान स्कीम के एयरपोर्ट से किराए की यह उड़ान आखिर कब तक? बता दें कि यह ट्वीट करते हुए मंत्री संजय झा के द्वारा नागर विमानन मंत्रालय, एएआई और दरभंगा एयरपोर्ट को भी टैग किया गया है। मालूम हो कि इससे पहले भी संजय झा के द्वारा महंगी हवाई यात्रा को लेकर तंज कसा जा चुका है। स्कूलों की छुट्टियों को सुशील मोदी ने बताया तुगलकी फरमान। बिहार के शिक्षा विभाग के द्वारा वर्ष 2024 के लिए स्कूल की छुट्टियों को Calendar जारी कर दिया गया है, जिसको लेकर अब बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और बीजेपी के राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए इन छुट्टियों को तुगलकी फरमान बताया गया है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिहार के हिंदुओं को जाति में बांटकर और मुस्लिमों की छुट्टियों को बढ़ाकर उनका वोट हासिल करना चाहते हैं। यह कारण है कि विभाग के द्वारा हिंदुओं के कई छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है और मुस्लिमों की छुट्टियों को बढ़ा दिया गया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार का यह निर्णय हिंदू विरोधी है। नीतीश कुमार की तुष्टिकरण की राजनीति देखिए कि मुस्लिम इलाकों के अंदर स्कूलों में शुक्रवार को छुट्टी रहेगी। राज्य के उर्दू प्राथमिक, मध्य माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों, मकतबों में साप्ताहिक अवकाश शुक्रवार को रहेगा और रविवार को पढ़ाई होगी। यदि कोई विद्यालय मुस्लिम बाहुल क्षेत्र में अवस्थित है एवं उर्दू विद्यालय की तरह शुक्रवार को साप्ताहिक अवकाश घोषित करना चाहते हो तो संबंधित को जिलाधिकारी से अनुमति प्राप्त कर घोषित कर सकते हैं। तुष्टिकरण के अलावा कुछ नहीं है।
मंत्री अशोक चौधरी ने छुट्टी में सुधार किए जाने की कही बात। शिक्षा विभाग के द्वारा स्कूलों में अगले साल होने वाली छुट्टियों को लेकर जो Calendar जारी किया गया है, उससे राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ गई है। वहीं अब इस पर बिहार सरकार के मंत्री अशोक चौधरी के द्वारा इन छुट्टियों में सुधार करने की बात कही गई है। उन्होंने कहा कि छुट्टी को लेकर जो विवाद हुआ है उसमें मुख्यमंत्री फिर से हस्तक्षेप करेंगे और देखेंगे कि क्या मामला है। उन्होंने कहा कि मैं समझता हूँ कि जो बहुसंख्यक लोग हैं उनकी भावना आहत न हो, इस बात का भी ख्याल रखा जाएगा। इसमें कहीं से किसी को भी नुकसान न हो, इसका हम लोग पूरा ख्याल रखते हैं। चिंता की कोई जरूरत नहीं है, सब कुछ ठीक होगा। मुख्यमंत्री जी पिछली बार भी हस्तक्षेप किए थे और इस बार भी करेंगे। हाजीपुर से चुनाव लड़ने पर पशुपति पारस का बयान। एक तरफ जहां 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी गई है, तो वहीं दूसरी ओर चिराग पासवान और पशुपति पारस के बीच अब तक हाजीपुर लोकसभा सीट को लेकर सियासी लड़ाई जारी है। इसी कड़ी में अब आज यानी कि 28 नवंबर को लोक जनशक्ति पार्टी के स्थापना दिवस है, जिसको लेकर चिराग पासवान की पार्टी की ओर से बिहार की राजधानी पटना में, तो वहीं पशुपति पारस की पार्टी के द्वारा हाजीपुर में कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। वहीं अब पशुपति पारस के द्वारा ईटीवी से बातचीत करते हुए कहा गया कि हम हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे। हाजीपुर मेरा कर्म भूमि है। उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर आज तक मैंने हाजीपुर की जनता की सेवा की है। पासवान जी जब 2019 में राज्यसभा के सदस्य चुने गए, उस समय उन्होंने मुझे बुलाकर कहा था कि पारस तुम हाजीपुर से चुनाव लड़ो। मैंने कहा था कि घर के किसी सदस्य को चुनाव लड़वा दीजिए, लेकिन उन्होंने कहा था कि जितना विश्वास तुम पर है उतना विश्वास पत्नी और बेटे पर नहीं है। उन्होंने मुझे चुनाव जीतकर दिल्ली भेजा। आईपीएल में खेलना चाहता है पाकिस्तान का यह स्टार तेज गेंदबाज। इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल की गिनती दुनिया की सबसे बड़ी लीग में किया जाता है। यही वजह है कि पाकिस्तान के तेज गेंदबाज हसन अली के द्वारा इस लीग में खेलने की अपनी इच्छा जाहिर की गई है। दरअसल हसन अली के द्वारा पाकिस्तान के चैनल समा टीवी पर बात करते हुए कहा गया कि हर खिलाड़ी आईपीएल में खेलना चाहता है और मेरा भी इस लीग में खेलने की ख्वाहिश है। यह दुनिया की सबसे बड़ी लीग में से एक है और अगर मुझे भविष्य में मौका मिलेगा तो मैं जरूर खेलना चाहूंगा। भारत और पाकिस्तान के रिश्तों में खटास के चलते पड़ोसी मुल्क के खिलाड़ी आईपीएल में खेलते हुए नजर नहीं आते हैं। मालूम हो कि आईपीएल के पहले सीजन यानी कि वर्ष 2008 में पाकिस्तान के कई प्लेयर्स के द्वारा इस लीग में हिस्सा लिया गया था। हालांकि बाद में भारत पाकिस्तान के बीच बिगड़ते रिश्ते को देखते हुए पाकिस्तान के प्लेयर्स का इस लीग में खेलना बैन कर दिया गया। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव छह पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बिहार में कहां तितली पार्क खोला गया है? Option A Purnia, option B Patna, option C Bhagalpur, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी भागलपुर। अगला सवाल, साल 2024 में स्कूलों के छुट्टियों के लिए जारी किए गए Calendar में गर्मी की छुट्टी कितने दिनों के लिए दी गई है? ऑप्शन ए 30 दिन, ऑप्शन बी 3 दिन, ऑप्शन सी 2 दिन, ऑप्शन डी 25 दिन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 30 दिन। अगला सवाल, सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय मुख्य प्रवेश परीक्षा कब से आयोजित की जाएगी? ऑप्शन ए 30 नवंबर, ऑप्शन बी 3 दिसंबर, ऑप्शन सी 20 दिसंबर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 20 दिसंबर। अगला सवाल, आईपीएल का पहला सीजन कब खेला गया था? ऑप्शन ए वर्ष 2007, ऑप्शन बी वर्ष 2008, ऑप्शन सी वर्ष 2009, ऑप्शन डी वर्ष 2010। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी वर्ष 2008। अगला सवाल, शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए वर्ष 2018 में राज्य भर में कितने अतिथि शिक्षकों को रखा गया था? Option A 2070, option B 5040, option C 6440, option D 5440। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 5440। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कंगन कुमारी, सिकंदर कुमार, मनीष कुमार, रवि पूजा, जयरानी कुमारी, निशा सिन्हा, कौशल किशोर, मनीष कुमार, अभिषेक कुमार, प्रशांत धीरज, राजीव कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, कंचन कुमारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, क्या आपके अनुसार पाकिस्तान के खिलाड़ी को आईपीएल में खेलने का मौका दिया जाना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।